नमस्कार, शाम का समय, आस्क बसंत, बाजार तो ठीक था, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। मतलब ये सुबह तो इतनी प्रॉब्लम नज़र आती है, इसराइल, हमास, ये वो, कभी वहाँ गाज़ा पट्टी में मार दिया, कभी वो बम फोड़ देगा, कभी ईरान आ गया, कभी सऊदी अरेबिया ने उसको डरा दिया, कभी यूक्रेन को रशिया ने धमका दिया। लेकिन शाम तक होते होते जो हमारे लोकल रिटेलर्स जो हैं, पूरा हौसला साथ रखते हुए बाज़ार को ऐसे संभाल के रखते हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं है दुनिया में। और ये अच्छी बात है because इतना लोकल मनी जब आएगा, हम तो सह भी रहे हैं, एफ आई ए की सेलिंग चल रही है रिलेंटलेस, लेकिन दो तीन मूवमेंट के बाद हम रोक लेते हैं बाज़ार को। बट ब्रॉडली यही बात समझने की है कि न्यूज़ फ्लो बहुत स्ट्रांग है, बहुत अब्रप्ट है, बहुत इरेशनल भी आप बोल सकते हैं इसे। कहीं पे कहीं से न्यूज़ आ जाती है तो आप इन्वेस्टेड ज़रूर रहें, लेकिन थोड़ा सा कॉशियस रहें। एफ एन ओ में थोड़ा समझ के करें बिकॉज ये टाइम नहीं है एफ एन ओ करने का, ये टाइम नहीं है अंधाधुंध लेवरेज लेने का। बिफोर वी स्टार्ट, आज शा, शाम को या कल सुबह BM focused smallcap में हमारा जो SmallCap Smallcase है उसमें एक Rebalance होएगा। आपको इंफॉर्मेशन या तो आज रात को मिल जाएगी, नहीं तो कल सुबह आपको ईमेल आ जाएगा। बड़े आराम से Rebalance करें। जो स्टॉक को हम निकाल रहे हैं उससे ज़्यादा secular growth वाली कंपनी हमें मिली है जो आ, छोटे मार्केट कैप की है, काफ़ी पाँच छः हज़ार करोड़ मार्केट कैप की है जो हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, और जो हम निकाल रहे हैं वो थोड़ा ऊंचे मार्केट कैप की है। और दूसरी बात यह भी है कि एक लेवल के आने के बाद आपको सेक, secular growth पे ज़्यादा बेट करना चाहिए बजाय कि सिक्लिकल ग्रोथ पे। तो जो कंपनी हमारे पास थी वो सिक्लिकल वाली टाइप थी, तो हम सिक्लिकल से निकल के सेकुलर में आने की चेष्टा कर रहे हैं। और ये सेकुलर एकुलर कोई इलेक्शन से कोई लेना देना नहीं है भाई, आप इसका दो मतलब ना निकालें। सेकुलर मतलब साल पे साल, मतलब एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, जो आप देख सकें। सिक्लिकल मतलब मूडी, आज ठीक है कल ठीक नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आ, लकी हलवाई का एग्जांपल ले लें तो लकी हलवाई अगर जलेबी बेचता है तो जलेबी एवरग्रीन आइटम है, <clears throat> साल पे साल बिकती रहेगी, बिकती रहेगी, बिकती रहेगी। लेकिन अगर लकी हलवाई जलेबी नहीं बेचता है और ऐसी कोई चीज़ बेचता है जो सपोज बर्थडे केक्स बना रहा है कोई आदमी उसके सामने फुट पे, तो बर्थडे केक अपने समय पर ही बिक्री होगी और नहीं तो नहीं होगी। तो वैसे समझे कि secular growth कंपनी जो क्या है, जिसको हम एवरग्रीन बोलते हैं, जिसमें ग्रोथ आती रहती है और चलती रहती है, वो टाइप की कंपनी अगर आपको अठारह बीस परसेंट का ग्रोथ बताती है और अठारह बीस के पी पर, ये नहीं कि एटीन ट्वेंटी परसेंट ग्रोथ वाली कंपनी आपको मिल रही है लगभग लगभग एट्टी के पी पर, तब तो भाई बहुत नाइंसाफ़ी है। लेकिन अगर एटीन ट्वेंटी परसेंट वाली ग्रोथ कंपनी अगर आपको एटीन ट्वेंटी के पी पर मिल रही है तो मेरे को लगता है वहाँ लेना चाहिए, देखना चाहिए, सोचना चाहिए, बैठना चाहिए। अच्छा, लेने की बात हम कर सकते हैं बिकॉज हमारे Smallcase की बात है, तो उसमें तो हम बोल सकते हैं फॉरवर्ड लुकिंग की बात ही नहीं है, फॉरवर्ड बैकवर्ड क्या है, जब हमने पोर्टफोलियो बना के रख दिया तब तो आप ऑब्वियसली ले सकते हैं उसमें। एनीवे, क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन एक ऐसे जन का है जो बहुत ही वेटरन है आईटी इंडस्ट्री में, हमारे नाम ऑब्वियसली नहीं लेंगे और इनकी बात सोचने की समझने की होती है। ये बोल रहे हैं I have learn a lot from your videos and book, but advice हमने जो बोल बोलते हैं हम उसकी बात कर रहे हैं कि हम बोलते हैं कंज्यूमर बैंकिंग और टेक्नोलॉजी में लगाएं, और ये कह रहे हैं कि इंडिया की जो टेक्नोलॉजी कंपनीज है ये बहुत B2B type है, मतलब हम बाहर के इनोवेटर्स को आउटसाइड सप्लाई करते हैं। आ, इनका क्वेश्चन ये है कि बड़ा पैसा कंसंट्रेशन से बनता है, वो तो बात सही है, लेकिन इनका मेन क्वेश्चन ये है कि हमारी जो कंपनीज है वो B2B type companies है, तो B2B type companies में पैसा लेकर क्या पैसा बनेगा कि आपको नॉर्मली बड़ी कंपनी जब ग्रोथ नहीं दिखा पा रही है इंडिया में, क्योंकि टीसीएस, इन्फोसिस, विप्रो अगर आप देखें तो उसमें कोई ग्रोथ नहीं है, तो मिड कैप कंपनियों में ग्रोथ कहाँ से आ रही है? तो मेरा ये मानना है, दो दो तरीके की मान बात होती है। एक तो beyond a point size becomes a enemy, जो पहली बात है कि आप एक पॉइंट पे आने के बाद जो आपका साइज होता है वही आपका दुश्मन हो जाता है, आप इतने बड़े हो जाते हैं। और दूसरा, जैसे आपको पता ही होगा आ, कि पहले क्या होती थी, बड़ी कंपनियों को डील मिलती थी, अब एक ही डील टूट टूट के छोटी छोटी होकर पाँच पाँच दस दस कंपनियों में बट जाती है। और छोटी कंपनी जो है वो बड़े पैशनेट है, वो प्रमोटर ड्रिवन कंपनीज है, आ, वो बाहर से दूसरे को काम लेते हैं और उसको असिस्ट करते हैं, सप्लाई करते हैं। लेकिन बड़ी कंपनी मेरे को लगा इनका फोकस ही कुछ और है। अगर आप टीसीएस को देखेंगे इनका फोकस है बाईबैक कैसे कर लूँ मैं, इन्फोसिस को देखेंगे तो सेम कहानी, बायबैक कैसे कर लूँ मैं। और नॉर्मली इन्फोसिस की भी फोकस और टीसीएस की फोकस ग्रोथ की फोकस नहीं है। Growth is a function of focus. अगर आपका फोकस ही नहीं रहा ग्रोथ का तो आप कहाँ से कोई काम करेंगे? आप ये नहीं बोल सकते कि इंडस्ट्री में ग्रोथ नहीं है। माइक्रोसॉफ्ट उस लेवल पे आकर भी 12 से 14 परसेंट, ट्वेल्व टू फोर्टीन परसेंट की अर्निंग्स ग्रोथ करने लायक दिखाता है अपने आप को। माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल भी 8-10 परसेंट का ग्रोथ करता है। मेरे को लगता है it's more to do with the mindset, क्योंकि ये सारे प्रमोटर, आप टीसीएस का प्रमोटर लें या इन्फोसिस का प्रमोटर लें या विप्रो के प्रमोटर लें, इन लोगों ने अपनी ज़िंदगी का काम और मकसद पूरा कर लिया, अब इन्हें थोड़ा आराम से बैठना है। और मेरे को लगता है यही बेसिक रीज़न है कि ये सब कंपनियां जो है ग्रोथ नहीं दिखा रही है, जबकि छोटी कंपनियां जो है बहुत स्मॉलर साइज्ड कंपनीज है, वो आगे पीछे इनसे ज़्यादा ग्रोथ दिखा रही है। आप अगर मिड कैप आईटी का ग्रोथ देखेंगे तो 18 टू 20 परसेंट ग्रोथ बड़े आराम से करती है, जबकि लार्ज कैप आईटी जो है वो ग्रोथ कर नहीं पा रही है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। आ, ये बोल रहे हैं कि बड़ा पैसा जो है वो कंसंट्रेशन से ही बनता है। ये नील है ये, आ, और इनका क्वेश्चन है कि म्यूचुअल फंड्स अगर आप देखेंगे तो कुछ कुछ म्यूचुअल फंड 20 से 22 परसेंट सी ए जी आर दिया है पाँच साल में, और 50 स्टॉक के होने के बाद भी दिया है ये, तो ये कैसे हो सकता है? और मेन बात ये है कि जो म्यूचुअल फंड की आप बात करें कि पाँच साल के बाद दिया है, म्यूचुअल फंड में कम से कम 400-500 स्कीम्स होती है, 400-500 फंड्स होते हैं, उसमें आप 5-10 हाइंडसाइट के साथ उठाते हैं। अगर मैं आपको 500 पोर्टफोलियोज बना के दे दूं तो गारंटीड उन 500 में से ऐसे 5 10 20 पोर्टफोलियो होंगे जो रिटर्न बनाएंगे। और अगर पाँच साल का रिटर्न है वो इसलिए because small cap index इन पाँच साल में लास्ट एक साल में चला है। आप एक साल पहले का रिटर्न देखेंगे तो मुश्किल होता है, बट अगर आप बहुत लंबे समय तक पैसा लगा लें और 50 स्टॉक पोर्टफोलियो रखें तो आपका रिटर्न जो है वो इंडेक्स के रिटर्न से आगे पीछे ज़्यादा फ़र्क नहीं होगा। जो इंडेक्स का रिटर्न होगा वही आपका रिटर्न होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा। और ये बात इसलिए बोली जाती है because index के जो स्टॉक्स हैं, जैसे हमने पीछे भी क्वेश्चन में बात किया, इन्फोसिस हुए, टीसीएस हुए, विप्रो हुए, ये सब सारे ठंडे स्टॉक्स हैं लार्ज कैप में। मिड कैप के स्टॉक्स फिर भी चल रहे हैं। अब बात है कि इंडियन स्टॉक्स आप देखेंगे, मिड कैप वाले IT के स्टॉक्स देखें या यूएस के ले, तो दोनों में फ़र्क इसलिए हो जाता है। और इसलिए मैं बोलता हूँ कि यूएस IT stocks में रिस्क भी ज़्यादा है तो रिटर्न भी ज़्यादा है, because वो इनोवेटर्स हैं। इंडियन स्टॉक्स आप देखेंगे तो वो इनोवेटर्स नहीं है, वो बेसिकली बैक एंड सप्लायर्स है, तो रिस्क कम है, रिटर्न भी कम है। बट कई बार क्या होता है, जब मार्केट में आप सेट ऑफ 500 पोर्टफोलियोज बना दीजिए, because लगभग लगभग समझो 500 म्यूचुअल फंड होंगे अलग अलग स्कीम के, उस 500 फंड में से for 1% of them to do very well is not not a big deal, because पांच स्टॉक तो कर पांच अलग कर देंगे, लेकिन वो आपको आज पता चल रहा है। आप आज से बताएं कि नेक्स्ट पाँच साल में कौन सा अच्छा करेगा तो फिर मुश्किल, तो फिर ईजी बात नहीं होती है। तो वो वाली जो बात है कि throwing darts at a dart board वाली बात है कि आप फेंकते रहिए फेंकते रहिए तो कोई ना कोई तो जाके बुल्सआई मारेगा ना, आप हज़ार पाँच सौ मार देंगे तो एक साथ उसको, उसको उठा के। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। सर अगर rural economy ख़राब कर रही है, जयप्रकाश जी बोल रहे हैं, तो how is the GDP of a country growing, how do you analyse them? GDP of a company country चार परसेंट ग्रोथ कर रही है जो गवर्नमेंट बताती है हमें, और गवर्नमेंट uh, बताती है ऑब्वियसली वही वही बोला जाएगा कि गवर्नमेंट जो बताती है हमें चार परसेंट का GDP ग्रोथ है, और rural economy ख़राब कर रही है तो रूरल तीन परसेंट से बढ़ रहा है और अर्बन पाँच से बढ़ रहा होगा। बेसिकली तीन और चार और पाँच परसेंट ग्रोथ के लिए इंडिया जाना नहीं जाता है, क्योंकि 4.9 परसेंट का ग्रोथ तो अमेरिका किया है इतनी बड़ी इकोनॉमी होकर। तो जब आपका एक बुलडोज़र 50 के स्पीड में गाड़ी चला रहा है और आपकी एम्बेसडर 50 के स्पीड में गाड़ी चला रही है, तो आप ये नहीं बोलेंगे कि एम्बेसडर बढ़िया है क्योंकि छोटी गाड़ी है 50 के स्पीड में चला रही है। आप ये बोलेंगे कि जब बुलडोज़र 50 के स्पीड में गाड़ी चल रहा वो चला रहा है अपना स्पीड पे है, तो एम्बेसडर को कम से कम 70 80 100 के स्पीड में चलना चाहिए। तो बड़ी economy US 26 trillion, 26 trillion growing at 4.9 and we are growing at 4, four and half, 5। हाँ, हम सिक्स, सिक्स एंड हाफ भी बोलते हैं बीच बीच में, but normally growth listed space से लिस्टेड मार्केट में तो ग्रोथ नजर नहीं आती है। Sir if American economy is in trouble then is it risky to invest in IT companies?
which are very heavily dependent on US for their revenues. Chandresh Yadav बोल रहे हैं आ, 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 रिस्की रिस्की देखो शॉर्ट टर्म में सब रिस्की है। अगर IT companies को फॉर एग्जांपल आप समझें कि बिजनेस नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो IT companies hiring नहीं करेगी, हायरिंग नहीं करेगी तो वो नए जो IT में जो ला, जा, लोग काम पे जा रहे हैं वो लोग काम पे नहीं जाएंगे। वो काम अगर उनको नहीं मिला तो फिर प्रॉब्लम क्या होगी, वही आते हैं आपके मॉल्स पे, आपके शॉपिंग सेंटर्स पे, आपके रेस्टोरेंट्स में, आपके पीवीआर आईनॉक्स मूवी हॉल पे, तो वही क्रेडिट कार्ड स्वाइप करते हैं, वही गाड़ी खरीदते हैं, वही ऑटो खरीद, ऑटो बोल रहा हूँ मैं, वही ऑटोमोबाइल का डिमांड क्रिएट करते हैं। तो हर एक चीज़ लिंक्ड है। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि IT company अच्छा नहीं करेगी यूएस रिसेशन से, तो सूनर और लेटर वो ख़राब जो काम करेगी वो हर जगह स्पिल ओवर होएगा और फिर आपको लगेगा अरे ये क्या हो गया, ग्रोथ क्यों नहीं आ रही है। Because IT industry जो है वो काफ़ी हद तक इंडियन कंज्यूमरिज्म के लिए जिम्मेवार है, because IT इतने जनों को काम देता है, सॉफ्टवेयर की बात हो रही है, तो वो लोगों को जो काम मिलता है तो वही अपने क्रेडिट कार्ड जाते हैं, वीकेंड को स्वाइप करते हैं और वही घर खरीदते हैं, वही सब कुछ करते हैं प्रिडोमिनेंटली। तो IT industry अगर नहीं चलेगी तो, आ, तो आप ये ना समझें कि बाकी कुछ चलेगा, बाकी सब में इम्पैक्ट आएगा। संजय चौधरी कह रहे हैं सर कौन सा SRF को तीन महीने के लिए लिया है, एक साल में तो चलेगा, दो साल में चलेगा, मरेगा तो नहीं। अरे मरेगा नहीं अगर ये एटीट्यूड है तो फिर आप यार वो ले लो ना, क्या बैंक फिक्स डिपॉजिट कर दो, वो कोई बैंक थोड़ी बंद हो रही है। बात ये नहीं होती आप स्टॉक मार्केट में आ रहे हो, आप ट्राई करते हो रिटर्न बनाने का, अगर रिटर्न नहीं बन रहा है तो फिर दूसरी बात है कि हाँ यार मरेगा नहीं, जो लिया है सो ठीक है, जो अच्छा है खराब है। बट अगर आप शुरू से ही ऐसा एटीट्यूड रखोगे कि मरेगा तो नहीं, तो फिर आप HUL ले लो, आप कोई भी स्टॉक ले लो। बट हाँ ये बात है कि एंटायर केमिकल स्पेस जो है वो टाटा फिस्ट में है, because चल कुछ नहीं रहा है। आप अगर नॉर्मली देखेंगे, नॉर्मली देखेंगे तो जब तक लीडर नहीं चलता है कोई और स्टॉक में उस सेक्टर में नहीं चलता है। IT एक एक्सेप्शन है कि इनके सारे लीडर जो है वो गीदड़ बन के बैठे हुए हैं, लेकिन उसके बाद भी नीचे वाले स्टॉक्स चल रहे हैं because उनमें ग्रोथ है। बट नॉर्मली अगर SRF एक्टिव है और लीडर है अपने स्पेस का और SRF नहीं चलेगा तो बाकी कोई स्टॉक को चलने में मुसीबत होगी। आ, अंकुश कुमार बोल रहे हैं बसंत सर आप Rebalance करने के लिए क्या-क्या सोचते हैं, on what criteria do you exit stocks, please give some example. दो तीन चीज़ बोल सकते हैं इसमें। एक तो आप ये समझें कि अगर मैं Rebalance कर रहा हूँ कोई स्टॉक का तो या तो उसका ग्रोथ आना मुश्किल है, ग्रोथ हो गया है और आगे ग्रोथ आएगा नहीं। दूसरा, उस ग्रोथ के लिए वो फुल्ली वैल्यूड लग रहा है हमें कि अब सिर्फ अगर पैसा बनेगा तो EPS से बनेगा, ग्रोथ से नहीं बनेगा। तीसरा, अगर उसका प्राइस अर्निंग्स रेशियो एक्सपैंड होकर एकदम उस कगार पे बैठा है कि जहां ग्रोथ कम हो, पी कॉन्ट्रैक्ट कर जाए। अब ये कैसे पता चलेगा? अगर नेगेटिव कैश फ्लो कंपनी है तो जहां ग्रोथ कम होता है पी कॉन्ट्रैक्ट होता है, स्टॉक गिर जाता है, तो हम उससे निकलते हैं। चौथा, अगर उससे बेटर हमको कोई अपॉर्चुनिटी नज़र आ जाए तो हम निकलते हैं। पांचवा, अगर वो स्टॉक को हम रखे हैं और हमें लग रहा है कि रख कर उस स्टॉक को एक्सटर्नल कोई भी इवेंट के कारण ज़्यादा इंपैक्ट आएगा, फॉर एग्जांपल मार्केट गिरता है तो कुछ हाई बीटा स्टॉक्स होते हैं जो फटफट करके गिर पड़ते हैं और हमें लग रहा है कि वो रख कर उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, उस उतना रिटर्न तो हमको कहीं और भी मिल जाएगा। जिस स्टॉक में हमारे पास पी एक्सपेंशन का स्कोप है तो हम वो स्टॉक के लिए रिप्लेस करेंगे उसको। तो यही वाली बात होती है, जैसे हम जो स्टॉक रिप्लेस कर रहे हैं कल, आपको अगर दिखे, देखेंगे आप तो आपको यही पता चलेगा कि ये स्टॉक 18-20% ग्रोथ देगी और कम पीई पे मिल रही है और secular growth है, 2-3-4 साल तक आप उस स्टॉक को ग्रोथ के साथ एज्यूम कर सकते हैं। हाँ, उस पी रेशियो के लिए अगर पी रेशियो एक्सपैंड हो जाता है तो फिर आप उससे निकलना पड़ेगा, फिर कहीं और जाना पड़ेगा। बिकॉज उल्टे पुल्टे दाम पर अगर आप स्टॉक लेते हो ना तो आपको पता है क्या बनता है, फिर मोटा हाथी, वही वाली बात है। फिर हम बोलेंगे रघु उठ, रघु उठ, और रघु सोए जा रहा है। तो हम रघु उठ पोजीशन में नहीं जाना चाहते कि हम भी कोई स्टॉक ले लें और उसके साथ बैठे रहें उसके साथ। Sir BM focus small cap में क्या ये सही टाइम है पैसा लगाने का? Should we wait for rebalance? Rebalance Faraz Khan बोल रहे हैं। फराज, Rebalance तो हो गया यार, वो तो आज रात तो कल तक Rebalance हो जाएगा, तो आपको फिर उसमें कोई वेट करने का क्या, आप अभी पैसा लगाओगे और आपका पैसा कल अगर एलोकेट होगा तो आपको रीबैलेंस्ड पोर्टफोलियो ही मिलेगा। तो Rebalance तो हम आज रात को ही कर रहे हैं, जो कल सुबह तक आ जाएगा। कैश रावण बोल रहे हैं भाई, me and my wife are recently become chartered accountants and we started a private practice. Any advice for growing the practice? ऐसा करो, आप सीए बने हो ना, लेकिन पूरी दुकान खोल डालो। अब मैं जब ये बोलता हूँ इसका ये मतलब है आपको insurance, mutual funds, I don't know आप क्या कर सकते हो, आपका इंस्टीट्यूट क्या बोलता है करने को, सब कुछ वन स्टॉप सोल्यूशन बनो अपने क्लाइंट के लिए। आपके क्लाइंट को जो चीज़ चाहिए बोलो सर ये हाजिर है। आप ये समझो कि आप एक ऐसा जगह बनाओ कि आपके अलावा क्लाइंट कहीं नहीं जाए। उसको कोई फिक्स्ड डिपॉजिट प्रोडक्ट चाहिए तो वो भी सप्लाई करो, उसको जो चाहिए करो। बिकॉज नई दुकान बैठाने के लिए इस, इसके लिए आपको एग्जाम्स पास करने होंगे, आ, मतलब आपको ए आर एन नंबर लेना होगा, अगर आपको म्यूचुअल फंड बेचना है तो आपको कोई और चीज़ करना है तो आपको अपने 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 अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा इंश्योरेंस के लिए। तो ये आप ज़रूर समझें कि अगर आप ऐसा करते हैं तो आप वन स्टॉप सोल्यूशन बनते हैं तो आपकी अपॉर्चुनिटी बढ़ जाती है, क्योंकि जहां आप क्लाइंट को छोड़ोगे वो कहीं और भागेगा। आपका ये ऑब्जेक्टिव होना चाहिए कि क्लाइंट को जो चाहिए वो दूंगा, लेकिन मैं यहीं से दूंगा। हाँ, उसमें फिर ये है कि क्लाइंट को चेपना मत कुछ उल्टा पुल्टा, ये नहीं कि बैठ के उसको एंडाउमेंट और यूलिप बेच दिया, बिकॉज फिर उससे क्या क्लाइंट का भरोसा टूट जाएगा। बट क्लाइंट को टर्म इंश्योरेंस चाहिए तो आप दीजिए, क्लाइंट को अगर गाड़ी का इंश्योरेंस कराना है तो आप करवाइए। I don't know how that can work out. आपका कंप्लायंस, आपका प्रैक्टिस क्या बताता है, नहीं बताता है, कि आप कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, बट ट्राई करिए कि जितने ज़्यादा रेवेन्यू स्ट्रीम्स हैं उतने सबको आप कैपिटलाइज करें, so that you don't need so many clients, but a few clients to whom you serve them for whatever they need should be able to make up for whatever you want to make every month. तो, अ, ये ऐसे करके आपको प्लान करना चाहिए कि वन स्टॉप सोल्यूशन बनो अपने क्लाइंट का, कि मेरे को छोड़ के क्लाइंट कहीं नहीं जाए। Sir I am also a doctor, one of your subscriber. चलो भाई अमित मालविया, हाँ अमित मालविया, अमित जी आप तो मेरे ख्याल से ट्विटर के डॉक्टर हैं, सोशल मीडिया के। अच्छा आप दूसरे अमित मालविया हैं। अमित मालविया तो एक बहुत बड़े डॉक्टर हैं, वो सारा सोशल मीडिया को सीधा करके रखे हैं। अगर आप ट्विटर पे हैं और आप अमित मालविया को आप देखेंगे तो पूरी अकेली, अकेले इंसान है जो पूरे ट्विटर को एकदम इन ऑर्डर करके रखते हैं वो, तो इसीलिए मुझे नाम पड़ा कि कहीं कॉमन तो नहीं आ गया। मनीष मेहता बोल रहे हैं sir instead of checking ROEs of one business why can't they simply check net profit CAGR? नहीं, नेट प्रॉफिट सीएजीआर में देखो कंस्ट्रेंट क्या है लाइफ में। कंस्ट्रेंट लाइफ में होती है कैपिटल की, तो कैपिटल कंस्ट्रेंट है तो आप कैपिटल वहीं लगाओगे जो हायर आपको रिटर्न बना के दे। हायर रिटर्न बनाएगा मतलब रिटर्न ऑन इक्विटी आपको चेक करना है, मतलब रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड आपको चेक करना है, मतलब कि आपको ROE जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है compare to any other yardstick. अगर आप नेट प्रॉफिट मार्जिन देख रहे हैं तो उससे भी ज़्यादा मेरे ख्याल से ROE इंपॉर्टेंट है, तो इसीलिए ROE देखना चाहिए। निकेश प्राइम स्पॉट बोल रहे हैं, I am following your philosophy of Nagraj and invested in BM all three small cases, travel to 25 countries, I don't work for any more, work for money any more. Very good Nikesh, आप 25 कंट्री ट्रैवल किए हैं, बहुत अच्छा है, मतलब आप तो वेल ट्रैवल्ड आदमी हैं और ये सुन के अच्छा लगा। बट देखो नागराज बन के अगर आप पोर्टफोलियोज पे बैठ रहे हो तो अच्छी बात है। इंडिविजुअल स्टॉक कई बार क्या होता है, मुझे बहुत जन बोलते हैं मैं नागराज बन गया, नागराज बन गया, लेकिन नागराज बन के आप ऐसे धन के डब्बे के ऊपर बैठे हो जिसके अंदर धन ही नहीं है, धन चोरी हो गया, तो अब तो आप अपना टाइम ही खोटा कर रहे हो। मतलब कि अगर आप एक ऐसी कंपनी पे बैठे हो जिसके ऊपर बैठने की ज़रूरत नहीं है, उसके कंपनी में ग्रोथ नहीं है, कंपनी की अर्निंग्स नहीं आ रही है, कंपनी ओवर वैल्यूड है, तो नागराज बनने का फ़ायदा नहीं है। तो ये ज़रूर, आ, समझना। उमेश अग्रवाल बोल रहे हैं क्या वो डॉक्टर अरोड़ा हैं, उनका 74% होल्डिंग गृह फाइनेंस का है शायद, जो अभी बंधन बैंक में है। मैं उमेश अग्रवाल हूँ, ex employee of Grih, our MD Shri Sudhir Choksi used to take his name. नहीं, डॉक्टर संजीव अरोड़ा नहीं है वो। डॉक्टर संजीव अरोड़ा मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड हुआ करते थे कोई ज़माने में, और, अ, गृह फाइनेंस हमारे पास भी था, हमने भी बहुत पैसा कमाया और गुरु के कारण ही दोस्ती भी हमारी दोनों की। और ये बात माननी पड़ेगी कि उनका थॉट प्रोसेस ही कुछ और था। उन्होंने शायद पहला अपना पैसा इन्फोसिस से बनाया, उसके बाद वो पैसा ग्रू से बनाया। कितना पैसा बनाया वो मैं बोलूँगा नहीं, बिकॉज वो बहुत बड़ा सोशल काम कर रहे हैं डब्ल्यू एच ओ के रिलेटेड और इधर उधर। बट नॉर्मली जो ऐसे ऐसे इन्वेस्टर्स होते हैं वो बहुत क्लियर कट होते हैं अपने दिमाग में। उनको पता है कि मुझे 25% ग्रोथ HDFC बैंक से मिलेगा, वो दुनिया कुछ भी हो जाए वो अपना HDFC बैंक और ग्रू फाइनेंस का छेड़छाड़ नहीं करते थे। मतलब in spite of talking almost every week और 10 डेज, बिकॉज वो यूएस में थे, मैं इंडिया में था, उन्होंने कभी पेज इंडस्ट्रीज नहीं लिया बिकॉज वो बोले मेरे को 25% जो रिटर्न है मेरा HDFC बैंक से बनता है, I am happy with that. तो वैसा क्लियर कट माइंड वाले इंसान बहुत कम होते हैं, but he was one of them. Neeraj बोल रहे हैं, sir I am guilty of losing my parents money in options trading, can I recover it by investing? कुछ नहीं बोला जा सकता यार, खो गया पैसा खो गया, बोल दो घर में जाकर, अब इससे ख़राब तो कुछ नहीं हो सकता। बट हाँ, इन्वेस्टिंग के लिए पैसे कहाँ से आएंगे? आप एक काम करना, वो पैसा रिकवर करने के लिए ये मत सोचना कि मैं और पैसा लगाऊं और और पैसा लगाकर मैं चाहूँ, मैं वो पैसा जो मेरा घाटा हो गया उसको मैं रिकवर करूँ, बिकॉज वो कभी होता नहीं है। एक बार घाटा हो गया हो गया, उसको कट ऑफ करिए, आगे बढ़िए। आप रिकवर करने के चक्कर में जाओगे तो और पैसे खर्च लगेगा आपका, और उससे फिर और आप उस दलदल में फंसोगे, तो वो पैसा कभी निकलेगा नहीं, आपको राइट ऑफ ही कर देना चाहिए। Sir, how to identify fraud committed by management like it was there in Yes Bank or ILFS, both the company appointed Big Four, how to identify red flags in banks? Rohit Bajaj बोल रहे हैं, यार आई येस बैंक का रेड फ्लैग तो आरबीआई नहीं पकड़ पाई, तो मैं और आप क्या पकड़ेंगे, तो आप ये छोड़ दो बैंक्स। बट एक चीज़ है, जिसका आरओए अच्छा और जिसका ROE अच्छा है उसमें नॉर्मली गड़बड़ नहीं होता है। तो अगर आपको कोई कंपनी मिली है नॉन बैंकिंग स्पेस से जो 20-25% से ऊपर का ROE कर रही है, तो आप एज्यूम कर सकते हो उसमें कुछ गड़बड़ नहीं हो रहा हो, दिस इज नॉर्मल. बट उसके अलावा भी गड़बड़ हो सकता है, बट नॉर्मली अगर ऐसा कुछ है तो उसमें गड़बड़ नहीं होता है। Sir, what's your view on home schooling and unschooling versus traditional schooling of kids? Karanveer Singh बोल रहे हैं, मेरे को तो होम स्कूलिंग बिल्कुल ही समझ नहीं आती है बात, बिकॉज बच्चे स्कूल पढ़ने के लिए नहीं जाते हैं, बच्चे स्कूल कॉम्पिटिटिव इंटेंसिटी बनाने के लिए जाते हैं। अगर आपका बच्चा स्कूल गया, उसको चार बच्चे मिलके चिढ़ा रहे हैं, अगर उसकी मजाक उड़ा रहे हैं, और अगर उसको कोई धक्का दे रहा है, वो गिर रहा है अकेला, किसी के साथ वो हाथापाई किया और वो पिट गया, देखो मैं नेगेटिव बात बोल रहा हूँ, तो वो अच्छी चीज़ है उसके लिए, बिकॉज लाइफ में पता नहीं है आपको कब कहाँ कौन कैसे किसके साथ फंसता है, कब कहाँ अटकता है, कब कहाँ आपको, आप फॉर एग्जाम्पल आप एक फैक्ट्री में बैठे और वर्कर आपका घेराव कर दिए, तो वो आप कैसे मैनेज करोगे? तो इसीलिए मेरे ख्याल से बच्चों को स्कूल जाना बहुत ज़रूरी होता है, कॉम्पिटिटिव इंटेंसिटी बननी चाहिए। शाम को दो घंटा बाहर आउटडोर जाकर खेलना ज़रूरी होता है। आजकल के बच्चे कोई नहीं जाते बाहर खेलने, और मुझे समझ नहीं आता क्यों नहीं जाते हैं, बट वो अगर आप जाता है बच्चा आपका तो अच्छा है। आप घर बैठा कर उसको सोचोगे कि घर बैठा के वो पढ़ लेगा, पढ़ तो लेगा, लेकिन कॉम्पिटिटिव इंटेंसिटी नहीं बनेगी। जहाँ पे लाइफ में कुछ खटपट खटपट होगा, अब तीस साल की उम्र में तो मम्मी मम्मी करके नहीं आएगा आपके पास, बट ये बात है अंदर से वो बहुत will power उसका स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग नहीं होगा, वीक होगा। तो I am thoroughly against this concept कि बच्चों को एकदम बस घर बैठा लो और पढ़ा दो। बात पढ़ाई की नहीं है, बात, बात कॉम्पिटिटिव, कॉम्पिटिटिव इंटेंसिटी की है। लड़ाई कैसे करें, कंपटीशन में कैसे रहें, दस आदमी आपको छेड़ रहे हैं तो आप अपने आप को हैंडल कैसे करें, आप अपने आप का संयम कैसे बरकें, मतलब ये सारी चीज़ें आती हैं स्कूल जाने से। डिसिप्लिन आता है कि सुबह उठो, तैयार हो, आठ बजे स्कूल पहुंचो, वापस घर आओ, एक दिन का टाइम है खाने का, उसी वक्त खाना मिलेगा, टीचर के आगे इज्जत से बात करो, ये सारी चीज़ें होती है। फॉर you to think कि आप ये सब घर में रेप्लिकेट कर दोगे, मुझे नहीं लगता ये सब पॉसिबल है। ये सब नए नए स्कीम्स हैं जो यूरोपियन देशों ने सिखाए हैं सबको, बट मेरे को इसमें तो एकदम ही नहीं लगता। आप अगर सोच रहे हैं अपने बच्चों के लिए ऐसा करना तो प्लीज़ पाँच बार सोचें, आप इसको हैबिट ना बनाएं कि मैं होम स्कूलिंग कर लूँगा। आशीष मुरमुरु बोल रहे हैं, I try to close my LIC for investment in equity. ये शायद हम क्वेश्चन लिए हैं, but till date after paying ten lakhs they are providing only four lakhs, will it be the good idea to prematurely close? अगर ये छः लाख आपका ऑलरेडी डूब चुका है चार्जेस में तो you can't do anything. अगर ये छः लाख आपको फाइन लगा रहे हैं तो आप बंद मत करें, आप पता करें छः लाख क्या चीज़ का जा रहा है कि आपने दस लाख रुपए की एल आई सी पॉलिसी कराई है, प्रीमियम दिया और आपको चार लाख मिल रहा है। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है हमारे यहाँ कि हम पॉलिसी कराते टाइम बोलते कुछ और है और देते टाइम मिलता कुछ और है। Anyway, next question, Basant sir please answer, to be successful which which book should one read, Bhagavad Gita और Thoughtful Investor? Please answer only one. ये बोल रहे हैं भगवत गीता पढ़ें कि Thoughtful Investor पढ़ें? देखो दोनों अलग है। अगर आपने भगवत गीता पढ़ ली तो आपको तो Thoughtful Investor की कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि आप मोह माया से दूर हो जाओगे। और Thoughtful Investor तो मोह माया की बात है, मोह तो है नहीं इसमें, मोह सिर्फ माया का है इसमें। तो अगर आपने भगवत गीता पढ़ ली तो आपको Thoughtful Investor खरीदने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप मोह माया से दूर हो गए। अगर आप मोह माया से दूर नहीं हुए भगवत गीता पढ़ने के बाद भी, मतलब आपने ढंग से नहीं पढ़ी। अगर आप Thoughtful Investor पढ़ लोगे तो फिर आप भगवत गीता नहीं पढ़ोगे, क्योंकि आपको मोह माया की दुनिया में ही रहना है, फिर मोह माया से दूर नहीं होना है। सो ये इधर और केस है, लेकिन मैं बोलूँगा मेरे 1499 जाएंगे, लेकिन आप भगवत गीता पढ़ें और थोड़े दिन मोह माया से दूर रहें और देखें आपके अंदर कितना सेल्फ कंट्रोल है कि आप मोह माया से दूर रह सकते हैं। फिर आप एक बात है, फिर अगर आप इन्फोसिस जैसी कंपनी में आप 70 घंटा भी काम करेंगे आपको कोई तकलीफ नहीं होगी, क्योंकि आपको मोह माया से दूर है। आप बोलेंगे ही नहीं कि मेरी सैलरी बढ़ाओ मैं 70 घंटा काम कर लूँगा। मूर्ति जी भी खुश, आप भी खुश, और भगवत गीता पढ़ा हुआ आपको फिर पूरा फायदा देगा। Sir, can you connect me with your doctor's friend as we are looking also for a groom for my sister, Ayush Agarwal. भाई मैं ये सब काम नहीं करता हूँ। मेरा वो जो फ्रेंड है जो चालीस, आप 40 करोड़ देखकर आप ये सब काम कर रहे हैं, लेकिन आप ये समझें ये कोई मतलब ये कोई कनेक्शन का कोई टिंडर अकाउंट थोड़ी है यार, कोई कि जीवन साथी डॉट कॉम या मैट्रिमोनी साइट थोड़ी है कोई कि आप ये मैं इधर कनेक्शन करवाता रहूँगा। और ऐसी चीज़ें ना करें, आप डायरेक्ट अपने आप समझें जिसको आपको अच्छा लगता है। और मेरे को लगता है ऐसा बोलना भी गलत होता है किसी के लिए जो मिलने आया। मेरा आइडिया ये नहीं था कि उनका मैं यहाँ प्रचार करूं कि लोग उनके पास प्रपोजल्स ले लेकर आ जाएं कि भाई ऐसा कर लो वैसा कर लो। मेरा आइडिया ये था कि आप अगर नागराज बन के बैठते हो तो आपके कितने पैसे बनते हैं लाइफ में, ये समझने का। तो प्लीज़ ये सब चीज़ें मत समझें, but because I don't think it's even appropriate for us to be doing and talking about all this. Sir life में बिग मनी पैसा 30-35 के पहले बनना चाहिए, सकरिया बोल रहे हैं। 60-65 के आसपास पैसा आएगा तो यंग एज नहीं होगी और इतना एंजॉय नहीं कर पाएंगे। राइट, बिल्कुल राइट। 60-65 में आप पैसा अगर आएगा तो आप कुछ एंजॉय नहीं कर पाएंगे, आप ना घूम पाएंगे ना फिर पाएंगे, आप तो बस सारे दिन बैठे बैठे वो पैसे को। और हाँ ये है 60-65 की एज में हर सैटरडे आप बैंक ज़रूर चले जाएंगे अपना फिक्स डिपॉजिट का अपडेट और अपडेटेड स्टेटमेंट निकालने और पता करने कितना कितना इंटरेस्ट बैठा है। तो ये मैं देखता हूँ 60-65 वाले जितने होते हैं हर वीकेंड को बैंक में एकदम घूमते फिरते रहते हैं और हर 10-20 रुपए का चार्जेस के लिए दिमाग ख़राब करते हैं, अपना भी और सामने वाले का भी, चाहे 10 करोड़ रुपए अकाउंट में हो लेकिन ये 20 रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज क्यों लगा दिया उसके लिए। अब जो 60-65 वाले वो खतरनाक भी होते हैं, उस 20 रुपए के लिए वो आरबीआई तक वो रिपोर्ट लिख देते हैं, चिट्ठी लिख देते हैं, बैंक के चेयरमैन को लिख देते हैं। और इसीलिए मुझे लगता है कि इतना दिमाग ना लगाएं आप, पैसा जल्दी आए तो मज़ा करें। और 60-65 तक अगर आपके पास पैसा जल्दी आया होगा तो आप मज़ा करते हुए आपका दिमाग भी खुल जाएगा और लाइफ भी इंजॉय होगी। Sir, if Fed cuts rates, why will the market fall? What is the reason behind this? Karma for good बोल रहे हैं। ये उस कॉन्टेक्स्ट में है कि बहुत जन बोलते हैं कि फेडरल रिजर्व अगर रेट कट करेगी तो मार्केट जो है वो गिरेगा। ये ऐसा सोच है, ये थ्योरी है इसकी कि अगर फेडरल रिजर्व रेट काटती है तो वो इसलिए काटेगी क्योंकि फेड को लग रहा है कि इकोनॉमी में कोई प्रॉब्लम है। अगर इकोनॉमी की कोई प्रॉब्लम नज़र आती है फेड को और रेट कट होता है तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम अगर हुई तो उस समय मार्केट, स्टॉक मार्केट हमारा नीचे आने का इसलिए अंदेशा है बिकॉज इकोनॉमिक प्रॉब्लम है और कंपनियां बंद हो रही है, कैटास्ट्रोफी हो रही है, तो obviously stock market will come down. तो इसीलिए आपको बोला जाता है कि अगर फेडरल रिजर्व रेट कट करती है तो मार्केट गिरता है, लेकिन अगर मार्केट गिरने के बाद वापस सुधर जाता है और वापस रिकवर कर जाता है तो आपको ये समझना चाहिए कि क्या वो न्यूज़ डिस्काउंटेड है कि नहीं। हम तो छः महीना पहले गिरे थे बट छः महीने से हम बढ़ रहे हैं। मेरे को लगता है अगर फेड रेट कट करे या ना करे, हम ऑलरेडी ख़राब न्यूज़ को डिस्काउंट कर लिए, बट काफ़ी लोग का मानना है कि अगर फेड रेट कट करेगी तो इकोनॉमी ख़राब होगी तभी करेगी, और इकोनॉमी ख़राब करेगी तो होगी तो अर्निंग्स भी जाएगा अंदर। Sir I am in the market for four years but I have only two small cap IT shares, दोनों मुझे 200% दे रहे हैं। विनीत चौधरी बोल रहे हैं। अब पोर्टफोलियो इनका 60 लाख हो गया, फुल्ली इन्वेस्टेड है। अब ये 1 करोड़ बोल रहे हैं, करने के लिए क्या करें? मैं बताता हूँ 1 करोड़ करने के लिए क्या करें। पहले आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, क्योंकि घंटी बज गई और 1 करोड़ तो हो जाएगा। लेकिन देखो आप सिर्फ दो स्टॉक लेके बैठे हो, so you understand these two stocks more than any one of us. आप किसी से पूछे नहीं, अगर आप नीचे से ऊपर ये स्टॉक को राइड किए हैं आप इसके बारे में ज़्यादा जानते होंगे। आप इन स्टॉक्स के ऊपर बस बैठे रहें, अगर अर्निंग्स आ रही है तो आपका पैसा बन जाएगा। हाँ, अगर आप टू स्टॉक से पैसा बनाए हैं तो लाइफ लॉन्ग आपको कॉन्सेंट्रेशन ही पसंद आएगा, आप इधर उधर नहीं जाओगे, ये तो नॉर्मल सी बात है। दिवांग कनानी बोल रहे हैं, sir company like Titan is expensive but they are also growing in other fashion accessories like bags and saris. They are also venturing into international markets like jewellery business, so longevity of growth is there for the coming decade. देखो अब साड़ी वाड़ी बेचकर कितना कमाएगा टाइटन मुझे पता नहीं, बैग बेच के कितना कमाएगा, मेन बिजनेस ज्वेलरी का है, ज्वेलरी में ग्रोथ आएगी तो टाइटन ठीक करेगा, ज्वेलरी जिस दिन ठप होगी उस दिन टाइटन को प्रॉब्लम होगी। Sir, I am studying in twelfth standard. I am from Surat. Honestly, I am not interested in studying. I started to invest in direct equity, slowly starting to understand the market. I would like to consult you about REITs. Is investing in REITs a good example? Shyam बोल रहे हैं, श्याम ये रीट फीट का चक्कर छोड़ो, पढ़ाई में लग जाओ, ये रीट वीट होता रहता है, रीट पे सेवन एट परसेंट आप बनाओगे। रीट में वो इन्वेस्ट करते हैं जिनके पास ऑलरेडी पैसा बनता है, रीट में इन्वेस्ट करके कोई अमीर नहीं होता है। तो आप मेरे मेरा सजेशन ये होगा, आप फोकस करें अपने पढ़ाई पे और ऐसे आ, पैसा लगाएं जहां आपको लगे कि आपका पैसा बढ़े। But at this young age आप क्योंकि क्लास ट्वेल्व में अभी आ, काम पढ़ रहे हो, आपको मैं सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप दिमाग को डाइवर्ट करके इधर उधर जाएं। आप पढ़ाई में फोकस करें और अच्छे नंबर लाएं। और मन नहीं लगता है तो मन ठीक लग जाएगा, आप थोड़ा ट्राई करेंगे तो लग जाएगा। आप इधर उधर अभी जाएंगे तो भटक जाएंगे। ये मेरी बहुत ही सिंसियर एंड बहुत ही फ्रेंडली एडवाइस है आपको। तो यहीं तक रखते हैं, कल सुबह फिर मुलाकात होगी आपसे बीएम इक्विटी रिपोर्ट में। जब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।